नमस्कार दोस्तों, तो BPSC में आए हुए जीव विज्ञान के प्रश्नों का हम अवलोकन और विश्लेषण कर रहे थे। इस कड़ी में 80 प्रश्न को हमने देख लिया है, 81 से देखते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, शैवाल और कवक के मिलने से लाइकेन बनता है जिसे कहते हैं। तो देखिए, अगर आपने गौर किया होगा तो क्वेश्चन में भी एक फैक्ट है जिससे क्वेश्चन बन जाते हैं अक्सर। जैसे शैवाल और क्वेश्चन ऐसे बन जाएगा कि लाइकेन किसके मिलने से बनता है, तो शैवाल और कवक के मिलने से लाइकेन बनता है। अब इसमें पूछा है जिसे कहते हैं, तो जिसे म्यूचुअलिज्म कहते हैं। तो विकल्प बीस का सही आंसर हो जाएगा, अंग्रेजी का शब्द है म्यूचुअलिज्म, ठीक है। अच्छा, कवक के बारे में हम और क्या जानते हैं? कवक के बारे में हम ये जानते हैं कि माइकोलॉजी के अंतर्गत, माइकोलॉजी कभी कोई पूछ लेता है कि माइकोलॉजी में हम किसका अध्ययन करते हैं, तो माइकोलॉजी में हम कवक का अध्ययन करते हैं, ठीक है। अच्छा, अध्ययन से याद आया कि हमने चार पांच फैक्ट अध्ययन से संबंधित पढ़े थे पिछले वीडियो में। उसमें कौन कौन सा था? सबसे पहले था जियोलॉजी। तो जियोलॉजी के अंतर्गत हम पृथ्वी की आंतरिक संरचना पढ़ते हैं, मतलब आंतरिक संरचना के बारे में पढ़ते हैं। और ऑस्टियोलॉजी, जिस पर क्वेश्चन था कि ऑस्टियोलॉजी में हम हड्डियों का अध्ययन करते हैं, हड्डियों की पढ़ाई हम ऑस्टियोलॉजी में करते हैं। जबकि सेरोलॉजी ब्रांच ऑफ साइंस के अंतर्गत ब्लड सीरम के बारे में बात करते हैं और ओरोलॉजी के अंतर्गत हम पर्वतों का अध्ययन करते हैं। तो जियोलॉजी पृथ्वी की आंतरिक संरचना, ओरोलॉजी पर्वतों का अध्ययन, ऑस्टियोलॉजी हड्डियों का अध्ययन, सेरोलॉजी ब्लड सीरम का अध्ययन और माइकोलॉजी कवक का अध्ययन। तो ये सारा रिवीजन हो। अब नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करते हैं कवक से जुड़े हुए। तो पहला, दूसरा फैक्ट ये हो गया कवक के बारे में। पहला तो माइकोलॉजी हो ही गया, दूसरा फैक्ट ये हो गया कि कवक पर्णहरित होता है। पर्णहरित मतलब कि ये भोजन नहीं खुद से बना सकता है। अच्छा, तो यही जो कवक जो होता है भोजन नहीं बना सकता है, तो इसको शैवाल भोजन बना करके देता है और कवक उसको आश्रय देता है, किसको? शैवाल को। अच्छा, लाइकेनोलॉजी एक होता है, तो लाइकेनोलॉजी के अंतर्गत लाइकेन का स्टडी हम करते हैं। माइकोलॉजी के अंतर्गत कवक का अध्ययन और लाइकेनोलॉजी के अंतर्गत लाइकेन का अध्ययन करते हैं, ठीक है। एक खास बात यह भी है लाइकेन के बारे में कि लाइकेन पता है वायु प्रदूषक का संकेतक होता है। आप शहरों के आसपास कभी नहीं देखेंगे लाइकेन को, क्योंकि शहरों में वायु प्रदूषण सामान्य रूप से पाया जाता है, तो इसलिए लाइकेन वहाँ रहेगा ही नहीं। तो इसलिए ये संकेतक के रूप में, इंडिकेटर के रूप में देखा जाता है कि जहाँ पर लाइकेन समाप्त हो रहे हैं, पहले से थे लेकिन लाइकेन समाप्त हो रहे हैं, मतलब वहाँ प्रदूषण यानी वायु प्रदूषण हो रहा है। तो ये भी एक प्रकार का फैक्ट है। नेक्स्ट, इससे जुड़ा फैक्ट क्या है कि एक शब्द है किरेटिनोफिलिक। तो किरेटिनोफिलिक का मतलब क्या है यहाँ पर? किरेटिन, किरेटिनोफिलिक एक कवक का प्रकार है जो दरअसल नाखून या बाल में उग-, उगता है ये कवक, जिसको क्या बोलते हैं? किरेटिनोफिलिक, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट हो गए। अब आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, जो गोबर पर उगने वाले कवक होते हैं उसको क्या कहते हैं? तो उसका नाम आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। अगर आपने स्लाइड को अच्छे से देखा होगा तो ज़रूर आप बता देंगे, क्योंकि वहीं पर हिंट था। व्याख्या में भी वही लिखा हुआ, कुछ मैंने हाईलाइट कर रखे हैं, मैं उसको पढ़ देता हूँ। शैवाल कार्बनिक पदार्थों का संश्लेषण करते हैं जो स्वयं तथा कवकी घटक के लिए पर्याप्त होता है, और कार्बनिक भोजन के बदले में कवकी घटक शैवाल को जल व खनिज उपलब्ध कराते हैं। तो कुल मिलाकर के बात उतना ही है कि शैवाल भोजन देता है कवक को और कवक क्या देता है बदले में? खनिज उपलब्ध कराता है। तो कवकी घटक शैवाल को जल व खनिज उपलब्ध कराते हैं। नेक्स्ट, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? तो आपको याद आ रहा होगा जब हमने पढ़ा था स्पाइनल कॉर्ड के बारे में, वहाँ पर ये बातें आई थी कि प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण कोड दरअसल कसेर कसेरुक रज्जु यानी कि स्पाइनल कॉर्ड में होता है। तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। अब उस समय जो पढ़े थे सारे को रिवाइज कर देते हैं यहाँ पे। तो स्पाइनल कॉर्ड जिसको हिंदी में कसेरुक रज्जु कहते हैं, ये दरअसल मनुष्य का सेकेंड ब्रेन कहा जाता है। और क्वेश्चन ये भी बन जाता है इस पर कि मनुष्य के स्पाइनल कॉर्ड में यानी कि कसेरुक रज्जु में कितनी जोड़ी तंत्रिका तंत्र होती है, यानी कितने जोड़ी नस होते हैं, तो इकतीस जोड़े तंत्रिका तंत्र होती है, ठीक है। रिफ्लेक्स एक्शन के लिए ही जिम्मेवार होता है। और फिर एक हमने उसी समय पढ़ा था कि जब कसेरुक रज्जु में जिसको सेकेंड ब्रेन कहते हैं इकतीस जोड़ी नस होती है, तो फिर ब्रेन में कितनी होती है, तो ध्यान रखना है ब्रेन में बारह जोड़ी ही नस मिलता है, ठीक है। तो ये तीन चार फैक्ट हो गए थे। काम क्या होता है ये कसेरुक रज्जु का? तो पहला काम तो क्वेश्चन में है ही प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र होता है, ये नियंत्रण करता है। दूसरा काम ये होता है कि मस्तिष्क से आने वाली जो उद्दीपन होती है, जो स्टिमुलस होता है, उसका संवहन भी कसेरुक रज्जु ही करता है। तो ये सारे फैक्ट हमने दरअसल पिछले वीडियो में डिस्कस कर लिया, लेकिन यहाँ पर रिवीजन हमने कर लिया, शॉर्ट रिवीजन एक तरीके से। उसी वही चीज़ लिखा हुआ है, मैं पढ़ देता हूँ, फिर से एक बार रिवीजन हो जाएगा। प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण कसेरुक रज्जु में होता है, एक फैक्ट। मेरु रज्जु एक बेलनाकार संरचना है। तीस नेक्स्ट है, यह मेंडुला ऑब्लांगेटा से आरंभ होकर कसेरुक दंड में घिरा हुआ नीचे की ओर विस्तारित होता है। तो इतना दिमाग नहीं लगाना इस पर, जब पढ़ेंगे तो, क्योंकि चित्रात्मक बातें हैं। यह भी मस्तिष्क आवरण द्वारा ढका रहता है, तो कोई मतलब नहीं है। हाँ, लास्ट वाला पॉइंट महत्वपूर्ण है कि कुल मिलाकर के इकतीस जोड़ी मेरु तंत्रिकाएं मेरु रज्जु से निकलती है, मतलब इकतीस जोड़ी तंत्रिका तंत्र होती है। तो ये तो पहले ही बात कर लिया था। नेक्स्ट, विकास का कारण है, तो पीढ़ी से पीढ़ी अनुकूलन को विकास मतलब विकास का कारण होता है, इसलिए विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। वही बात यहाँ पर लिखा हुआ है। नेक्स्ट है, कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली गैस का नाम क्या है? तो कृत्रिम कृत्रिम रूप से यानी आर्टिफिशियल वे में अगर हम कच्चे फलों को पकाते हैं तो उसके लिए गैस का प्रयोग लाया जाता है, एसिटिलीन और एथिलीन, तो दोनों गैस के प्रयोग लाया जाता है, इसलिए बी सी सॉरी बी और डी दोनों आंसर हो जाएगा इसका आंसर। देखिए व्याख्या में क्या लिखा है, फलों को पकाने में एसिटिलीन और एथिलीन दोनों गैसों का प्रयोग किया जाता है। यद्यपि वर्तमान में एसिटिलीन के द्वारा फल पकाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। तो प्राकृतिक रूप से फल एथिलीन हार्मोन द्वारा पकता है। तो अगर क्वेश्चन ऐसे पूछ दे कि फल प्राकृतिक रूप से किस हार्मोन के द्वारा पकता है, तो प्राकृतिक रूप से पूछे तो एथिलीन हार्मोन के द्वारा पकता है, ठीक है। लेकिन कृत्रिम रूप से कृत्रिम रूप से फल पकाने के लिए एथिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। तो ये बात ध्यान रखना, एसिटिलीन और एथिलीन दोनों का प्रयोग किया जाता है, बस यही है कि एसिटिलीन का भी प्रयोग बंद है सरकार के नियम अनुसार, तो इसलिए एथिलीन का बात याद रखना है, कृत्रिम रूप से भी और प्राकृतिक रूप से भी। नेक्स्ट, माँ पौधे की भांति पौधा मिलता है, तो इन दोनों में मतलब कि बीज में और तना काट से, दोनों से माँ पौधों की भांति पौधा मिल जाता है। तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, जल से बाहर निकाले जाने पर मछलियां मर जाती है, क्योंकि क्योंकि वे सांस नहीं ले पाती है, इसलिए जल से बाहर निकाले जाने पर मछलियां मर जाती है। तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। व्याख्या थोड़ा सा देख लेते हैं। इसमें लिखा हुआ है, इसका कारण यह है कि जहां पानी में बहाव के साथ साथ गैसों का आदान प्रदान भी हो जाता है। पतले चपटे गलफड़े एक गीले कागज की भांति कार्य करते हैं। पानी से बाहर निकालने पर ये सब गलफड़े, मछलियों गलफड़े आपस में जुड़ से जाते हैं, जिसके कारण सतही क्षेत्र कम हो जाता है और घटे हुए सतही क्षेत्र के कारण गैसों का आदान प्रदान कम हो जाता है और मछली की मृत्यु हो जाती है। तो अगर इतना बात ना भी समझ में आया हो तो सीधा सीधा बात ध्यान रखना है कि अगर पानी से मछली को निकाल देंगे तो वो श्वास नहीं ले पाएगी और फिर वो मर जाएगी, और गलफड़े से श्वास लेती है, ये भी एक फैक्ट है। नेक्स्ट, जहाँ जीव रहता है उस सटीक जगह को क्या कहते हैं? सटीक जगह मतलब एक्चुअल लोकेशन को, तो जहाँ जीव रहता है उस एक्चुअल लोकेशन को आवास कहते हैं, अंग्रेजी में से ही हैबिटेट कहा जाता है। तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। वही लिखा हुआ है व्याख्या में कि किसी प्रजाति, यहाँ लिखा हुआ है किसी प्रजाति विशेष के पौधे या जीवों या अन्य जीवधारियों के रहने की सटीक जगह यानी एक्चुअल लोकेशन आवास यानी हैबिटेट कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, मधुमक्खी कॉलोनी के सदस्य एक दूसरे को किस प्रकार पहचानते हैं? तो मधुमक्खी कॉलोनी के जो सदस्य होते हैं एक दूसरे को गंध के द्वारा पहचान जाते हैं। तो विकल्प ए इसका सही आंसर है। अच्छा, एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि जो कीट होते हैं वो मादा कीट अपने नर साथी कीट को कौन से हार्मोन का सिक्रेशन करके आकर्षित करती है? तो इसका आंसर आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में, मैं इंतजार करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अच्छा, एक थोड़ा सा फैक्ट है इसमें, देखिए क्या लिखा हुआ है, मधुमक्खियां भोजन की दिशा तथा उसके स्रोत को बताने के लिए विभिन्न नृत्य मुद्राएं करती है। नृत्य मतलब डांसिंग पोस्चर देती है, जबकि एक दूसरे को गंध पहचान, जबकि एक दूसरे को गंध से पहचान लेती है और आकर्षित करती है कौन से हार्मोन के स्रावन से, ये भी आपको बताने हैं कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट, मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? तो मायोग्लोबिन में ये लोहा धातु होता है, एफ ई। तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। व्याख्या में भी लिखा हुआ है कि मायोग्लोबिन लोहा और ऑक्सीजन युक्त प्रोटीन है जो सभी स्तनधारियों की मांसपेशियों में पाया जाता है, जबकि हीमोग्लोबिन रक्त में लाल रक्त, जिसको लाल रक्त कणिका कहते हैं, पाया जाता है। तो हीमोग्लोबिन रक्त में पाया जाता है क्या? अरे मतलब फैक्ट हो गया इसमें, दो दो फैक्ट हो गया। पहला फैक्ट तो ये हो गया कि ये मायोग्लोबिन में क्या पाया जाता है, तो लोहा, और हीमोग्लोबिन कहाँ पाया जाता है, तो रक्त में पाया जाता है, इसी को लाल रक्त कणिका कहते हैं। तो ये दो फैक्ट याद रखना है। नेक्स्ट, मनुष्य के शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को कहते हैं, तो डायलिसिस कहते हैं। मनुष्य के शरीर में खून की शुद्धिकरण की प्रक्रिया होती रहती है, उसको हम डायलिसिस कहते हैं। विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया, यही व्याख्या में लिखा हुआ है। अब नेक्स्ट 91 से हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।